Hello friends, welcome back to our channel. दो दिन पहले हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि क्या आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट करते हो, आपको कभी लॉस नहीं होता है, या फिर आप लॉसेस के वीडियोस नहीं बनाते। तो ऐसा नहीं है, मैं लॉसेस भी करती हूँ, लॉस के वीडियोस भी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, लेकिन मेरी थिंकिंग ट्रेडिंग से रिलेटेड थोड़ी सी अलग है। मैं ट्राई करती हूँ कि मैं जो भी ट्रेड्स लूँ वो प्रिसाइजली लूँ, हमारे सेटअप पे लूँ, एंड अगर मुझे परफेक्ट ट्रेड मिल रहा है तभी लूँ। मुझे खामखा एस एल हिट नहीं कराने होते हैं। मैं सौ सौ ट्रेड्स दिन में बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। ऐसे भी दिन होते हैं कि जहाँ पर मैं ट्रेड्स बिल्कुल अवॉइड करती हूँ। अगर मुझे लगता है कि आज मार्केट में मेरा एस एल जा सकता है, स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, तो मैं कम्प्लीटली ट्रेडिंग का वो दिन ही अवॉइड करती हूँ। And third most important thing, अगर मुझे लॉस होता है तो मैं ट्राई करती हूँ कि मुझे मिनिमम लॉसेस हो एंड उसी दिन पर मैं रिकवर करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन अगेन मैं perfect trades and precisely trading करना पसंद करती हूँ। तो आइए आज मैं आपको बताती हूँ कि हमने आज कैसे ट्रेड लिया। आज फर्स्ट ट्रेड जो कि मैंने हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में शेयर किया था वो मेरा मिस आउट हो गया था। सेकेंड ट्रेड में हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया जो कि around thirty thirty five points का था एंड उसे हमने कैसे रिकवर किया आज मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। डायरेक्टली चलते हैं हम स्क्रीन पे और वहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि हमने ट्रेड को कैसे एग्जीक्यूट किया। आज हमने कोई रॉकेट साइंस नहीं अप्लाई किया था ट्रेड के बिहाइंड, सिंपली हमने ब्रह्मास्त्र सेटअप पे ट्रेड लिया था। लेकिन आज दो तीन बार ब्रह्मास्त्र सेटअप पे एस एल हिट हुए, तो यहाँ पर मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर नहीं दिखाती हूँ कि कैसे ट्रेड लिया, क्यों लिया। डायरेक्टली हम स्क्रीन पर चलते हैं और रिकवर कैसे करना है, अगर आपको लॉस रिकवर कैसे करना है वो आपको सिखाती हूँ, ताकि आप लोगों को मालूम पड़े कि अगर आपको मॉर्निंग में लॉस होता है तो आपको डे एंड तक उसे रिकवर कैसे करना है, उसका सिस्टमेटिक वे क्या होता है, सिस्टमेटिक तरीके से आपको लॉसेस को अपने रिकवर कैसे करना है। चलिए चलते हैं स्क्रीन पर।
सो गाइज, हमने forty seven thousand nine hundred के कॉल ऑप्शन में टू लॉट में बाइंग की थी at the price of two eighty seven. यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस बन रहा था टू फिफ्टी का। अब देखिए ये ट्रेड जब चल रहा था तो मुझे एक इम्पॉर्टेंट कॉल आया था जो कि मैं इग्नोर नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने कॉल पिक करने के बाद मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑफ हो गई और जहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया वो वाली स्क्रीन रिकॉर्डिंग मेरे पास नहीं है। आप यहाँ पर ऑर्डर हिस्ट्री में क्लियरली देख पा रहे होंगे कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया था। अब देखिए सेम स्ट्राइक प्राइस में मैंने री एंट्री की थी at the price of two sixty six, लेकिन यहाँ पर मैंने क्वांटिटीज़ मेरी हाफ कर दी थी, यानी कि फर्स्टली मैंने टू लॉट में बाइंग की थी, अब मैं सिर्फ और सिर्फ वन लॉट में बाय कर रही हूँ। आप जब भी ट्रेड करते हो तो आपको पोजीशन साइजिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है जिससे आपकी रिस्क मैनेज अच्छे से हो जाए। अब देखिए ट्रेड यहाँ पर हमारे फेवर में जैसे ही जा रहा है, तो अगर टू लॉट्स होते तो मैं यहाँ पर टू थर्टी के सॉरी थ्री थर्टी के अराउंड मेरा फर्स्ट क्वांटिटी बुक कर ली या थी हाफ क्वांटिटी बुक कर लेती और मेरा trading stop loss cost to cost ले आती। यहाँ पर हमारी पोजीशन वन एक लॉट से ही है, तो मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के सहायता से हमारा जो भी अच्छा खासा प्रॉफिट होगा वो कैप्चर करते जाऊँगी। बिगनर्स लोग एक बात ध्यान रखिएगा, आप जब भी पोजीशन बनाते हैं तो आप डायरेक्टली पोजीशन से एग्जिट करने की ट्राई करते हो। यहाँ पर मैं भूल गई थी कि मैंने टू थर्टी पर मेरा स्टॉप लॉस लगाया था, यहाँ से मैं यहाँ से ही मैं मॉडिफाई करने जा रही थी, तो ऐसा आपको नहीं करना है। आपको स्टॉप लॉस मॉडिफाई सिर्फ और सिर्फ ऑर्डर में जाके, ओपन में जाके, यहाँ से आपको ऑप्शन दिखाई देगा मॉडिफाई, यहाँ से आप अपना स्टॉप लॉस मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ से मैंने हमारा स्टॉप लॉस थ्री फोर्टी पर शिफ्ट किया ताकि अगर यहाँ से मार्केट रिवर्स हो जाता है तो एटलीस्ट थ्री फोर्टी पर हमारी जो पोजीशन है वो एग्जिट हो जाएगी और हमने जो फर्स्ट ट्रेड में लॉस किया था वो एटलीस्ट कवर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से और एक अच्छा मूव आया है, तो मैं यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस शिफ्ट कर देती हूँ थ्री सिक्सटी पर। मैं यहाँ पर वेट कर रही थी कि वन मिनट के कैंडल अप्रॉक्सीमेटली थ्री सेवेंटी के अराउंड क्लोज हो जाए ताकि मुझे एक कंफर्मेशन मिल जाए। और अगर यहाँ से मैं थ्री सिक्सटी का स्टॉप लॉस सेट करती हूँ तो वो एक ही कैंडल में हिट नहीं होगा। सेकेंड कैंडल जब स्टार्ट होगी तो अगर वो रिवर्स आएगा तो हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा। आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करते समय भी प्राइस का बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से ध्यान रखना है, आपको चार्ट कंटिन्यूसली देखने हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारी कैंडल क्लोज हो चुकी है और यहाँ हमारा स्टॉप लॉस भी सेट होगा थ्री सिक्सटी का, यानी कि हम जहाँ से रिवर्स होगा मार्केट, आपको पता नहीं होता है कि कहाँ से रिवर्स होगा, तो एटलीस्ट थ्री सिक्सटी पर हमारा जो ट्रेड है वो एग्जिट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए थ्री सिक्सटी पर हमारा ट्रेड एग्जिट हो गया और हमें हमारी पोजीशन थ्री हंड्रेड के अप्रॉक्सीमेटली पी एन एल close हो गया है हमारा।
सो गाइज, अभी आपने देखा कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ का हमने प्रॉफिट किया, जो कि मैं प्रॉफिट के तौर पर कैलकुलेट नहीं करूंगी, उसे मैं कहूंगी कि वो हमारा ब्रोकरेज चला गया। देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि ब्रोकरेज को कैलकुलेट नहीं करते, उसी वजह से मंथ एंड में जब वो कैलकुलेट करने जाते हैं उनका प्रॉफिट एंड लॉस, तो उन्हें ये पता चलता है कि उन्होंने जितना प्रॉफिट किया है उससे ज़्यादा तो उन्होंने ब्रोकरेज दिया है। तो आज मैं कहूँगी आज हमारा no profit no loss day था। अगर आपको हाई ब्रोकरेज अवॉइड करना है तो उसका सिंपली एक ही तरीका है कि आपको कम ट्रेड्स लेने हैं लेकिन प्रिसाइजली ट्रेडिंग करनी है। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and hit the notification bell ताकि आपको हमारे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। Also don't forget to join me on Instagram and Telegram, वहाँ पर भी मैं अमेजिंग अमेजिंग अपडेट्स देती रहती हूँ। तो links are in description, do follow me. Thank you for watching the video till end.